नमस्कार दोस्तों, jee pyq series में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया है। क्वेश्चन में दिया है to mop clean up floor a cleaning machine presses a circular mop of radius R vertically down with total force F and rotate it with a constant angular speed about its axis. If the force F is distributed uniformly over the mop and if coefficient of friction between the mop and the floor is mu, the torque applied by the machine on the rope on the mop is. चलिए एक सर्कुलर मोप दिया है हमें और मोप की रेडियस कुछ आर बताइए। ये मोप घूम रहा है, मशीन की वजह से घूम रहा है। मशीन इस पे वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है और वो फोर्स पूरे मोप पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है और फोर्स एफ जो लग रहा है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है ओवर द मोप। चलिए ये भी क्वेश्चन में बता दिया है। अब सोचो भाई, इस पे फोर्स तो लग रहा है और ये घूम भी रहा है, क्या हम ये सोच सकते हैं कि ये जो फोर्स लग रहा है उसकी वजह से ये घूम रहा है, मतलब इस पे कोई torque लग रहा है। अब आप ये सोचो कि torque जहां जहां पे होगा, torque जहां जहां पे होगा वहां पे एंगुलर एक्सेलरेशन भी तो होगा। जैसे कहीं पे आप फोर्स देख रहे हो तो फोर्स है तो इसकी वजह से एक्सेलरेशन तो होगा ही होगा। वैसे ही बिल्कुल जहां पे torque है वहां पे एंगुलर एक्सेलरेशन तो होगा ही होगा। चलिए, मतलब मशीन इस पे जो फोर्स लगा रहा है उसकी वजह से ये घूम रहा है। फोर्स वर्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में, लेकिन ये घूम रहा है, ये पक्की बात है। घूम रहा है तो इस पे torque लगता होना चाहिए, torque लग रहा है तो इस पे एंगुलर एक्सेलरेशन भी होना चाहिए। लेकिन क्वेश्चन में ये बताया है कि ये कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूम रहा है, मतलब एक्सेलरेशन तो है ही नहीं। तो भाई ये कैसे हो सकता है कि हम फोर्स लगा रहे हैं, इस पे torque भी लग रहा है, लेकिन फिर भी इसके पास कोई एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है। ये कैसे हो सकता है, ये सोचो। सोचो, फोर्स भी लग रहा है, फोर्स की वजह से torque भी जनरेट हो रहा है, और torque है फिर भी एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है। मतलब क्या हमने ऐसा कहीं पे पढ़ा है कि फोर्स लगा रहे हैं फिर भी ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है? हाँ भाई, काफी बार ऐसा हमने एनएलएम में पढ़ रहा कि फोर्स लग रहा है फिर भी ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसे अपोज करने वाला भी कोई फोर्स होता है, जैसे फ्रिक्शन।
तो जितना ये एफ लग रहा है उतना ही अगर फ्रिक्शन लग रहा है तो इस पे नेट फोर्स हो जाएगा जीरो और ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा। बिल्कुल यहाँ भी ऐसे ही सोचो कि यहाँ पे कोई मशीन की वजह से torque लग रहा है, फ्रिक्शन इस पे अपोजिट डायरेक्शन में torque लगाएगा, और अगर दोनों का torque सेम हुआ तो मतलब भाई इसका कोई एंगुलर एक्सेलरेशन होगा ही नहीं, तो ये कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूमेगा। वापस मशीन इस पे torque लगा रहा है, मान लो ये torque एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मशीन इस पे torque लगा रहा है, इसकी वजह से ये घूम रहा है। मान लो फ्रिक्शन इसकी अपोजिट डायरेक्शन में बिल्कुल उतना ही torque लगाए, अगर उतना ही torque लगाए तो भाई इस मोप पे नेट torque जीरो हो जाएगा और नेट एंगुलर एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा, तो ये कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूमेगा, जो कि हमें क्वेश्चन में बताया है। तो ये भी आप दिमाग में बिठा लो कि torque तो जरूर लग रहा है भाई, लेकिन दो दो torque लग रहे हैं, एक मशीन लगा रहा है तो एक फ्रिक्शन लगा रहा है, और दोनों ही torque अगर सेम और अपोजिट डायरेक्शन में हुए तो बॉडी पे नेट torque हो जाएगा जीरो, तो ये कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूमेगा। चलिए, तो हमें पूछा है कि torque applied by the machine, लेकिन मशीन की तो यहाँ कोई डिटेल ही नहीं दी है। लेकिन हाँ, अब तो हमें यह भी पता चल गया है कि जितना torque मशीन लगा रहा है उतना ही torque फ्रिक्शन लगाएगा। फ्रिक्शन की डिटेल दी है। देखो भाई क्वेश्चन किस तरह से बनाया हुआ है, पूछा है मशीन का, लेकिन डिटेल तो उसकी कुछ है ही नहीं। हाँ, torque की सारी डिटेल दे दी है। हमने ये भी देख लिया कि जितना torque मशीन लगा रहा है उतना ही torque फ्रिक्शन लगाएगा, क्योंकि ये कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से घूम रहा है तो दोनों का torque सेम ही होगा। हम निकालेंगे फ्रिक्शन का torque. फ्रिक्शन का नॉर्मल भी यहाँ पे दिया है, कैसे? क्योंकि यहाँ पहले ही क्वेश्चन में बताया कि ये फोर्स वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, मतलब आप यहाँ पे अगर साइड में से देखो तो क्या ऐसे दिखेगा, ये सर्कुलर, अ, जो मोप है वो और फोर्स कुछ ऐसे वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। अरे ये वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो ये नॉर्मल ही तो हो गया। अगर आप साइड में से देखो, अगर आप यहाँ से देखो तो आपको ऐसा कुछ दिखेगा कि ये सर्कुलर मोप है, फोर्स स्पेस है, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। चलिए, तो हमें कुछ नॉर्मल भी पता चल गया। चलिए, तो अब तो हमारे पास सारी डिटेल है, अब बस सिर्फ कैलकुलेशन ही बाकी है। चलिए, फ्रिक्शन तो हर जगह पे है, लेकिन अगर आप यहाँ से देखा जाए तो यहाँ पे भी फ्रिक्शन लग रहा है, यहाँ पे भी फ्रिक्शन लग रहा है, यहाँ पे भी फ्रिक्शन लग रहा है, यहाँ पे भी फ्रिक्शन लग रहा है। ऐसे तो काफी सारे पॉइंट हैं, हर जगह पे फ्रिक्शन तो है ही है।
क्या आपने torque का ये फॉर्मूला पढ़ रखा है, torque equal to R perpendicular into F. चलिए, फ्रिक्शन तो हर जगह सेम है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ आर परपेंडिकुलर छोटा होगा, यहाँ थोड़ा बड़ा होगा, यहाँ उससे भी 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 बड़ा होगा। मतलब कि फ्रिक्शन तो हर जगह पे सेम है, लेकिन ये आर परपेंडिकुलर अगर पूरी डिस्क में देखा जाए तो ये चेंज होता जा रहा है। हर पॉइंट के लिए आर परपेंडिकुलर डिफरेंट डिफरेंट होगा, तो हम ऐसे सिंपली तरीके से नहीं निकाल सकते, हमें कहीं ना कहीं तो इंटीग्रेशन करना ही पड़ेगा। या तो आपके पास यहाँ पे दो रास्ते हैं, या तो यहाँ इसके जितने हो सके उतने छोटे छोटे पार्ट कर लो, सबका torque निकालो और फिर एडिशन कर लो। अगर ये नहीं करना है तो आप इंटीग्रेशन कर लो। इंटीग्रेशन करने से इंटीग्रेशन करना काफी आसान रहेगा। चलिए, क्या करना है इंटीग्रेशन करने में, जैसे आपने पहले कहीं सीखा ही होगा कि अगर आपके पास डिस्क है तो आपको क्या करना है, आपको करना है भाई एक्स डिस्टेंस पे जाके, चलिए एक्स डिस्टेंस पे जाके आपको एक छोटा सा एलिमेंट मान लेना है जिसकी थिकनेस है dx। चलिए, मैंने यहाँ छोटा सा एलिमेंट मान लिया जिसकी थिकनेस है dx। अब आपको क्या करना है, ये फोर्स हर जगह पे डिस्ट्रीब्यूट है, आपको ये निकालना है कि हर जगह में से सिर्फ हमें, हमारे पास इतना छोटा सा एलिमेंट है, ये छोटा सा एलिमेंट में कितना फोर्स लग रहा है ये आपको देखना है। चलिए, वैसे देखा जाए तो फोर्स हर जगह पे डिस्ट्रीब्यूट है, तो ये छोटे से छोटा सा एलिमेंट आपको दिख रहा है, उसमें वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितना फोर्स लग रहा है, चलिए हम निकाल लेते हैं। चलिए, छोटा सा फोर्स मान लीजिए ये डीएफ है और यही नॉर्मल हो जाएगा क्योंकि ये तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो छोटा सा फोर्स ये सरफेस पे जो लग रहा है वही हमारे लिए नॉर्मल हो जाएगा। क्या होगा भाई, net force by net area, क्योंकि हमारा फोर्स पूरे एरिया में डिस्ट्रीब्यूट है, तो हम करेंगे net force by net area into required area. चलिए, नेट फोर्स, नेट फोर्स जो कि हमारा एफ है, नेट एरिया, नेट एरिया है पाई आर स्क्वायर. चलिए, इसकी रेडियस आर हमें बताई गई थी, चलिए यहाँ क्वेश्चन में बताया है नेट रेडियस आर है, और हमें कितना चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए ये एरिया, ये। तो ये एरिया कैसे निकाले, ये एरिया निकालेंगे हम लेंथ इनटू विड्थ, इसकी लेंथ हो जाएगी टू पाई एक्स और विड्थ है d x, length into width भी भाई एरिया ही होगा। अरे भाई सोचो, लेंथ इनटू विड्थ, इसकी लेंथ हो जाएगी टू पाई एक्स क्योंकि भाई ये तो सर्कल ही है, हाँ, लेकिन इसकी विड्थ भी डी एक्स है, तो एरिया में कुछ ऐसे लिखूंगा two pi x d x. चलिए, तो यहां से पाई पाई मर जाएगा, बचेगा क्या, बचेगा टू एफ X d x by R square. चलिए, और ये छोटे से एलिमेंट में फ्रिक्शन कितना लगेगा? छोटे से एलिमेंट में फ्रिक्शन को मैं डी एफ, छोटा सा एलिमेंट है, छोटा सा फ्रिक्शन मिलेगा म्यू इंटू डी एन। चलिए म्यू को यहाँ मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा two mu F by R square into X d x. ये मिल गया फ्रिक्शन। अब यहाँ फ्रिक्शन की वजह से छोटा सा torque भी मिल जाएगा। चलिए छोटा सा torque, छोटा छोटा सा torque मिलेगा आर परपेंडिकुलर। अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा एक्स ही है, देखो भाई ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस एक्स ही है। चलिए तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी है हमारे पास एक्स, और फोर्स तो हमने निकाल ही लिया है डी एफ। तो एक्स को यहाँ मल्टीप्लाई कर लो तो ये क्या हो जाएगा two mu F by R square. X हो जाएगा, सॉरी एक्स मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा x square into d x. अब ऐसे कितने torque निकालने हैं, तो यहाँ पे पहला एलिमेंट आप मान लो, फिर दूसरा, फिर ये, ऐसे करते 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 आपको ये ले जाना है पूरे मोप पे, मतलब पूरी डिस्क पे। चलिए तो मतलब मुझे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा जीरो से लेके आर तक, सभी जीरो से लेके आर तक में जितने ऐसे आप सर्कुलर लूप बना रहे हो सब पे हमें torque चाहिए। वही फ्रिक्शन का नेट torque होगा और फ्रिक्शन का नेट torque ही मशीन का torque हो जाएगा, क्योंकि दोनों इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन में है। चलिए तो अब मुझे इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। चलिए तो इंटीग्रेशन कर लूं तो नेट torque कुछ ऐसे मिलेगा, integration of D tau zero से लेके आर तक। चलिए इसमें अगर देखा जाए तो ये टर्म तो कांस्टेंट ही है, वो तो वैसे भी निकल जाएगा, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा x cube by three, integration तो बड़ा ही आसान है। चलिए तो two mu F by R square निकल गया और यहाँ एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री, अगर लिमिट रख दो तो ये हो जाएगा R cube by three, R square R square cut जाएगा और नेट torque आ जाएगा two by three mu F R. चलिए ये हो जाएगा नेट torque. तो बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। Thank you.